हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सबका रिवाइव Coding में। और यार यहाँ हम देखने वाले हैं हम किस तरीके से कंडीशनली दो पेजेस के बीच में नेविगेट कर सकते हैं, ठीक है। अब इसका मतलब क्या है, चलो पहले मतलब समझते हैं यार। मतलब ये है कि मान लो आ, हम यहाँ बात कर रहे हैं कि कोई ऑर्डर पेज है, ठीक है, कोई ऑर्डर पेज है और यार अगर उसने सक्सेसफुली पेमेंट डन कर दी, ठीक है, पेमेंट क्या हो गई, पेमेंट अपनी डन हो गई, तो यार उसको हम ऑर्डर कंफर्मेशन पेज पे लेके चले जाते हैं, ठीक है। और मान लो उसकी फेल हो गई तो यार मैं उसको ऑर्डर फेल वाले पेज पे लेके चले जाना चाहता हूँ, या फिर मान लो कि मैं उसी जगह पे रखना चाहता हूँ। एक दूसरा एग्जाम्पल लेते हैं, बहुत कॉमन एग्जाम्पल है, लॉगिन पेज, है ना। तो जब अपना लॉगिन पेज पे बंदा यूज़र डिटेल डालता है, पासवर्ड डालता है, ठीक है, तो अगर भाई उसका सक्सेसफुल लॉगिन होता है, ठीक है, तब तो यार हम उसको डैशबोर्ड वाले पेज पे लेके जाना चाहते हैं, ठीक है। मगर मान लो कि किसी केस से उसने डेटा को मैनिपुलेट करने की कोशिश की, किसी दूसरे अकाउंट, किसी दूसरे बंदे का अकाउंट एक्सेस करने की कोशिश कर रहा है, लॉगिन पासवर्ड और जो भी था वो गलत हो गया ना, तो उसको हम क्या करते हैं, उसको हम उस पेज पे नेविगेट नहीं करते। हम क्या करते हैं भाई, उसको एक पॉपअप मैसेज शो करा देते हैं, भाई देख तू गलत डाल रहा है, गलत काम कर रहा है, ठीक है, है कि नहीं। तो उसी चीज़ को हम इंप्लीमेंट कर सकते हैं। या फिर एक तीसरा कंडीशन और मान लो कि मान लो कि कुछ यूज़र टाइप है, कोई एडमिन है तो हम उसको एडमिन पेज पे लेके जाना चाहते हैं लॉगिन के बाद, कोई वेंडर है तो उसको वेंडर पेज पे लेके जाना चाहते हैं, यार कोई कोई सिंपल सा यूज़र है जो बस सामान खरीदने आया था और उसको सामान वाले पेज पे लेके जाते हैं, ठीक है। तो यार इस तरह की जो भी चीज़ें हैं, मतलब इसको हम क्या बोल रहे हैं, हम कंडीशनली नेविगेट कर रहे हैं। किसी कंडीशन के बेसिस पे एक पेज से आप दूसरे पेज पे नेविगेट होते हो। अगर कंडीशन सही हुई तो उस पेज पे जाओगे, नहीं हुई तो दूसरे पेज पे जाओगे, ठीक है। तो यार अगर मेरे को इस तरह का बिहेवियर अपने React के एप्लीकेशन में इंप्लीमेंट करना है तो हम करेंगे कैसे, ठीक। तो चलो अभी ये करने के लिए हम क्या करते हैं, दो पेज बना लेते हैं। हम ऑर्डर वाला एग्जांपल लेते हैं, ठीक है। तो मान लो कि अगर बंदा ऑर्डर सक्सेसफुली प्लेस करता है और हमें बनाएंगे कहाँ यार, हमें बनाएंगे अपने होम वाले पेज पे, ठीक है। तो मान लो कि अगर वो ऑर्डर सक्सेसफुली करता है तो हम क्या करेंगे, हम उसको सक्सेसफुल ऑर्डर वाले पेज पे लेके चले जाएंगे, ठीक है। और मान लो कि अगर वो ऑर्डर सक्सेसफुल नहीं करता तो उसको हम कहाँ नेविगेट कर देंगे, फेल वाले पेज पे, ठीक है। तो यार अब हम क्या करते हैं कि हम इस कंपोनेंट वाले फोल्डर के अंदर दो पेजेस बनाते हैं, ठीक है। पहला तो मैं ऑर्डर सक्सेसफुल बनाऊंगा और एक ऑर्डर फेलियर बनाऊंगा, ठीक है। तो चलो हम सबसे पहले दो पेजेस बना लेते हैं। तो यार हमने यहाँ दो पेजेस बना लिए, ठीक है। एक तो ऑर्डर फेल नाम से बना दिया और ऑर्डर सक्सेस नाम से बना दिया। इस कॉपी को हटा देते हैं फिलहाल। और अगर आप यहाँ देखोगे एरर इसलिए आ रहा है क्योंकि यहाँ हमने एडिशनली ये इंपोर्ट किया हुआ है, तो इसको हमने हटा दिया, ठीक है। तो अब आप अगर देखोगे तो ऑर्डर फेल और ऑर्डर सक्सेस नाम का हमारा दो पेज बन गया, ठीक है। अब मैं क्या करता हूँ, यहाँ एक होम पे जाता हूँ, ठीक है, और होम पे मान लो मैं एक, आ, एक बटन बनाता हूँ ऑर्डर प्लेस नाम का। अब नेक्स्ट यार हम यहाँ इस बटन के ऊपर एक OnClick Events लगाएंगे, ठीक है। तो हम यहाँ एक OnClick Events लगाते हैं और यहाँ मैं लिख देता हूँ हैंडल ऑर्डर नाम का एक फंक्शन बनाते हैं और यहाँ हम अपना फंक्शन डिफाइन कर लेते हैं।
तो यार मैं क्या चाहता हूँ कि हम इस हैंडल ऑर्डर के अंदर कुछ वैल्यू पास करें, ठीक है, या तो ट्रू या तो फॉल्स। तो इसके लिए यार मेरे को अब इसका थोड़ा सा सिंटैक्स चेंज करके इसको एक एरो फंक्शन की तरह चेंज करना पड़ेगा, ठीक है। और यहाँ मान लो मैं कुछ इनिशियल वैल्यू इसकी फॉल्स सेंड करता हूँ, ठीक है। फॉल्स का मतलब ये हो गया कि मान लो कि यार अगर कोई बंदा अभी इस पर क्लिक कर रहा है तो जो मेरा ऑर्डर है वो फेल हो जा रहा है, ठीक है। तो इसलिए मैंने मान लो इसमें फॉल्स पास कर दिया, ठीक। अब मैं यार अगर इस वैल्यू को यहाँ ट्रैक करूँगा कि चलो मान लो फिर मैं यहाँ इसको ट्रैक करता हूँ इस कंप्लीटेड नाम से, तो बेसिकली ये जो फॉल्स वैल्यू है अभी किसकी वैल्यू हो जाएगी, इस कंप्लीटेड की वैल्यू हो जाएगी, ठीक है। तो मैं यहाँ कंडीशन लगाना चाहता हूँ कि भाई अगर जो इस कंप्लीटेड की वैल्यू है, ठीक है, वो ट्रू है, तब तो यार हम यार तब तो हम बेसिकली नेविगेट कर जाएंगे ऑर्डर सक्सेसफुल वाले पेज पे, ठीक है। बट अगर यार इसकी जो वैल्यू है, ठीक है, वो क्या होगी, वो फॉल्स होगी, ठीक है, तब यार बेसिकली मेरा कौन सा यूआई रेंडर हो जाएगा, तब मेरा रेंडर हो जाएगा नॉट सक्सेसफुल वाला पेज, ठीक है। तो यार इसके लिए हमें यहाँ क्या करना पड़ेगा, हमें अपने यहाँ दो राउट्स और बनाने पड़ेंगे, एक सक्सेसफुल पेज के लिए और एक फेलियर पेज के लिए, ठीक है। तो मान लो कि मैंने ऑर्डर सक्सेस के लिए एक ये बनाया और एक ऑर्डर फेलियर के लिए ये बनाया, ठीक है। तो यार अब जब हमने ये दोनों राउट्स बना लिए, पास और फेल नाम का, ठीक है, तो हम यार इन्हीं राउट्स को यूज़ करने वाले हैं, ठीक है। अगर जो ऑर्डर है वो, अगर जो बटन है, ठीक है, अगर उस पर क्लिक करने पर जो मेरा ऑर्डर है वो सक्सेसफुल होता है तो तो यार वो ऑर्डर सक्सेस वाले पेज पे चले जाए, ठीक है। और अगर ऑर्डर फेल होता है तो वो ऑर्डर फेल वाले पेज पे चला जाए, ठीक है। तो हम यहाँ बेसिकली इसकी वैल्यू को ट्रैक करेंगे by using if statement and else statement. मतलब अगर इसकी वैल्यू ट्रू है तो क्या करना है, फॉल्स है तो क्या करना है, ठीक है। तो अब यार हमें बेसिकली एक पेज से दूसरे पेज के बीच में कंडीशनली नेविगेट करने के लिए एक React Router डोम का एक मेथड हमें उसे यूज़ करना पड़ेगा, जिसको हम एक हुक है जिसको हम यूज़ करते हैं, जिसको हम बोलते हैं useNavigate. तो सबसे पहले हम क्या करते हैं, इसको इंपोर्ट कर लेते हैं और हमें इसके बाद इसका एक इंस्टेंस बनाना पड़ता है। तो मान लो मैंने एक वेरिएबल लिया नेविगेट नाम का, और इस नेविगेट नाम के अंदर मैंने जो भी इसकी प्रॉपर्टी useNavigation से मेरे को आ रही है, ठीक है, जो भी रिटर्न कर रहा है मेरा हुक, वो जाके इस नेविगेट के अंदर स्टोर हो जा रहा है, ठीक है। और इसी नेविगेट का हम यूज़ करेंगे एक पेज से दूसरे पेज के बीच में नेविगेट करने के लिए, ठीक है। तो यहाँ मैं पार्ट डालूंगा कि यार अगर जो वैल्यू है, ठीक है, अगर ये सक्सेसफुल होता है, ठीक है, मतलब इसकी वैल्यू ट्रू आती है तो तो यार अपने को सक्सेस वाले पेज पे लेके चले जाओ, मतलब पास वाले पेज पे लेके चले जाओ, ठीक है। तो मैंने लिख दिया पास और इसको हमको देना पड़ता है एज इन स्ट्रिंग, ठीक है। और सेम मैं यहाँ नेविगेट यूज़ करूँगा एल्स केस में और हम यहाँ लिख देंगे फेल, ठीक है। सेव कर लेते हैं। और अगर मैं अब यहाँ और अगर मैं अब यहाँ आके क्लिक करूँ इस ऑर्डर पेज पे, ठीक है, तो अभी आप देखोगे तो हमारे केस में क्या जा रहा है, फॉल्स जा रहा है, मतलब कौन सा ब्लॉक हिट होगा, ये वाला ब्लॉक हिट होगा, ठीक है। तो अगर मैं यहाँ ऑर्डर पे क्लिक करूँ तो आप देखो ऑर्डर फेल वाले पेज पे हम आ गए, ठीक है। अगर आप यहाँ भी देखो, हम देखो यार ऑर्डर फेल वाले पेज पे नेविगेट हो गए, ठीक है। और अगर मान लो कि मैं यार इसकी वैल्यू को दोबारा से हम काम करते हैं पीछे आ जाते हैं और मैं इसकी वैल्यू को अब चेंज करके ट्रू कर देता हूँ, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल यार ये तो मैंने ट्रू और फॉल्स डायरेक्ट लिख दिया, ठीक है। अब यहाँ मान लो कोई कंडीशन मैट हो रही होगी, आपने कोई कंडीशन लिखा, अगर वो कंडीशन मैट हो रही है तो देन यार उसकी वैल्यू पास या फेल आप अपडेट कराओगे, ठीक है। तो इस तरीके से आप कंडीशनली नेविगेट करा सकते हो। मान लो कि मैं यहाँ ट्रू कर देता हूँ तो अब मैं अगर यहाँ क्लिक करूँ तो मेरा ऑर्डर सक्सेस वाले पेज पे चला गया, ठीक है। तो आपने देखा कि यार बटन सेम ही है, ठीक है, बट एक जगह पर वह नेविगेट कर रहा है किसी दूसरे लिंक पे, दूसरी जगह पे नेविगेट कर रहा है दूसरे लिंक पे, बेस्ड अपॉन द कंडीशन, ठीक है। सेम चीज़ हम अप्लाई कर देंगे जब हम अपना लॉगिन वाला पेज अप्लाई करेंगे। मान लो हमने लॉगिन की फंक्शनलिटी लिखी है, यहाँ हमारा इनपुट फील्ड्स हैं, ठीक है। मैंने यहाँ फाइनली इनपुट वाला बटन दबाया, अब यहाँ जाकर कंडीशन चेक हुई कि भाई जो पासवर्ड वासवर्ड है वो सही है कि नहीं है। अगर भाई सही हो गया तो हम उसको डैशबोर्ड पे नेविगेट कर दे रहे हैं होम पे, और अगर नहीं है तो भाई हम उसको लॉगिन पेज पे रख रहे हैं, या फिर हम एरर वाला कोई पेज उसको दे दे रहे हैं, ठीक है। तो इस तरीके से बेसिकली हम एक पेज से दूसरे पेज के बीच में यार कंडीशनली नेविगेट करते हैं, किसकी मदद से, useNavigate की मदद से, ठीक है। तो आई होप यार आपको इस वीडियो में काफ़ी सारी चीज़ें सीखने को मिली होंगी। तो नेक्स्ट वीडियो में हम देखेंगे हम किस तरीके से नो मैच राउट्स को डिफाइन करते हैं। नो मैच राउट्स मतलब कि वो पेजेस जो हमने अभी तक डिफाइन ही नहीं किया, हमने उसको अभी तक तो हैंडल किया नहीं, ठीक है। तो अगर मेरे को उन सभी पेजेस को हैंडल करना है तो हम किस तरीके से हैंडल करेंगे, ठीक है। तो चलो यार मिलते हैं फिर अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए have a nice day and good bye.